नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं dengue fever के बारे में और इस वीडियो में आपको बताएंगे क्लियर कट इंडिकेशन कि कैसे पता चले आपके मरीज़ को dengue fever है, यानी Symptoms क्या होने चाहिए, इन्वेस्टिगेशन हमें क्या करानी चाहिए, अगर आपका मरीज़ घर पे है तो किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए, साथ में ऐसी कौन सी दवाइयाँ हैं जो अगर आप अपने घर में रखें और मरीज़ को दें तो आप अपने पेशेंट की जो स्थिति है उसे घर पर ही मेंटेन रख सकते हैं। इन सभी बातों के ऊपर डिस्कस करेंगे। रिक्वेस्ट करेंगे कि आप वीडियो को पूरा देखिएगा, जनहित में लोगों तक शेयर कीजिएगा और मेरी बात समझ में आएगी तो मुझे सिर्फ एक थम्स अप ज़रूर दीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं dengue fever क्या होता है। Dengue fever बेसिकली एक वेक्टर बॉर्न डिजीज़ है, यानी जब एडीज़ एजिप्टी मॉस्किटो किसी भी इंसान को काटता है तो उसके अंदर मौजूद DENG virus यानी dengue वायरस हमारी बॉडी के अंदर एंटर कर जाता है। अब ये dengue वायरस जो है ये फ्लेवी वायरस जो एक फैमिली है उसी का वायरस है। ये वायरस इतना स्ट्रांग होता है कि हमारी बॉडी के अंदर जाकर जो Symptoms पैदा करता है वो इतने ज़्यादा हाई इंटेंसिटी के होते हैं कि जो पेशेंट का एकम्पनीड पर्सन होता है वो कई बार मरीज़ के Symptoms को देखकर घबरा जाता है और ऐसा लगता है जैसे कि मरीज़ लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन में पहुंच रहा है। इसीलिए dengue fever को खतरनाक माना जाता है। अब हम बात करते हैं Symptoms की कि कैसे पता चले कि आपको dengue fever है। अब देखिए, dengue fever एक कंटेजियस डिजीज़ है, ये एक इंसान से दूसरे इंसान पर नहीं फैलती, लेकिन एक मच्छर के काटने से एक इंसान से दूसरे इंसान पर ज़रूर ये पहुंच सकती है, इसीलिए इसे हम कंटेजियस डिजीज़ बोलते हैं। अब Symptoms क्या होंगे? Dengue fever को तीन अलग-अलग कैटेगरीज में डाला गया है। नंबर वन हो जाता है माइल्ड dengue fever, दूसरा होता है dengue hemorrhagic fever और तीसरा होता है dengue shock syndrome. अब माइल्ड dengue fever में क्या है, जब मच्छर ने आपको काटा तो उसके पाँच से सात दिन के अंदर आपको dengue के Symptoms आने शुरू होंगे और ये माइल्ड dengue fever तीन से पाँच दिन तक चल सकता है। अब यहाँ पर क्या होता है कि मरीज़ को सबसे पहले शरीर में दर्द होना शुरू हो जाएगा, अकड़न होनी शुरू हो जाएगी, हर जोड़ में धीरे-धीरे करके दर्द होने लग जाएगा, शरीर में जो है ऐंठन होने लग जाएगी, दुखन होने लग जाएगी। इसके साथ में तेज़ फीवर आएगा जो कि 102 से लेकर 104 डिग्री तक का बुखार हो सकता है। ये बुखार लगभग पूरे समय एक जैसा ही रहता है, थोड़ा बहुत अप एंड डाउन होता है, कोई पर्टिकुलर समय नहीं है जिसमें कि ये बुखार चढ़ेगा या उतरेगा। अगर आप मरीज़ को प्रॉपर समय पर दवा दे रहे हैं तो दवा देने से उतर जाएगा, लेकिन दोबारा से धीरे-धीरे करके दवा का असर खत्म होने के बाद फिर से बढ़ जाएगा। इसमें मरीज़ को नोजिया हो सकता है, यानी उबकाई आ सकती है, उल्टी आ सकती है, पूरे शरीर में ऐंठन, दुखन, दर्द, ये सारी परेशानियां रह सकती हैं। अब माइल्ड dengue fever जो कि तीन से पाँच दिन तक रहता है, इसके संग में मरीज़ को धीरे-धीरे करके कमज़ोरी आनी शुरू हो जाती है।
अब जब मरीज़ पाँच दिन के बाद अगर treatment प्रॉपरली नहीं मिलता है तो ये मरीज़ dengue hemorrhagic fever की स्टेज में पहुंच जाता है। अब यहाँ पर क्या होता है, dengue hemorrhagic fever शब्द समझिए, हेमरेजिक का मतलब होता है ब्लीडिंग, यानी यहाँ पर इस समय मरीज़ को इंटरनल ब्लीडिंग शुरू हो जाती है। इंटरनल ब्लीडिंग का मतलब है रेक्टल ब्लीडिंग हो सकती है, यानी पॉटी वाली जगह से हो सकती है। इंटरनल में बॉडी के अंदर कहीं पर भी माइल्ड ब्लीडिंग हो सकती है। स्किन के ऊपर आपको चकत्ते मिल सकते हैं जो कि लाल लाल चकत्ते हो सकते हैं। Dengue hemorrhagic fever के अंदर कई बार यूरिन करते समय भी या फिर नोज से भी ब्लड जो है आपको महसूस हो सकता है। तो ये इस इस ब्लीडिंग के सिम्टम के अलावा मरीज़ को एक्सेसिव नोजिया, एक्सेसिव वॉमिटिंग और बहुत ही ज़्यादा शरीर दर्द होगा, यानी जोड़ का मूवमेंट करना मुश्किल हो जाएगा, एक एक हड्डी में दर्द होगा, इसीलिए इसको हम लोग बोन ब्रेक फीवर भी कहते हैं। अब ये जो dengue हेमरेजिक जो फीवर है ये बेसिकली तीन से पाँच दिन के बाद शुरू होता है dengue के symptoms आने के, और लगभग आठ से दस दिन तक कंटिन्यू रह सकता है। ये कंडीशन क्रिटिकल भी हो सकती है क्योंकि कई बार मरीज़ को इसी कंडीशन में हॉस्पिटलाइज करना पड़ सकता है और अगर प्रॉपर treatment ना मिले तो ये मरीज़ के लिए जानलेवा साबित हो सकता है। इसी dengue hemorrhagic fever के टाइम पर ही platelet count मरीज के डाउन होने लग जाते हैं और सबसे ज़्यादा जो खतरनाक स्थिति होती है वो तब जब ये dengue hemorrhagic fever तीसरी स्टेज में पहुंचता है, जिसे हम बोलते हैं dengue shock syndrome. अब इसमें क्या होता है, मरीज को एक्सट्रीम डिहाइड्रेशन होने लग जाती है, शरीर में बेहद पानी की कमी हो जाती है, वेट लॉस हो जाता है, शरीर के अंदर इन्फेक्शन इतना ज़्यादा हो जाता है वायरस का कि मरीज से बिल्कुल उठ नहीं मिलता, लेथार्जिक कंडीशन हो जाती है, एग्जॉस्टिव हो जाती है, शरीर का कई किलो वजन भी कम हो जाता है और platelet count धीरे धीरे करके गिरने लग जाते हैं। कई मरीजों में देखा गया है कि ये platelet count डेढ़ लाख तक मेंटेन रहते हैं या फिर डेढ़ लाख से घटते घटते मात्र दस हज़ार तक भी पहुंच सकते हैं। तो जैसे जैसे platelet count डाउन आने लग जाते हैं वैसे वैसे dengue shock syndrome की इंटेंसिटी बढ़ती जाती है। इसीलिए हॉस्पिटलाइज पेशेंट में dengue fever में हमेशा याद ध्यान रखा जाता है कि पेशेंट का platelet count फॉल नहीं होना चाहिए। ज़रूरत पड़ने पर पेशेंट को प्लेटलेट ट्रांसफ्यूजन भी करना पड़ता है। तो ये सारे symptoms हो गए dengue fever के, इसीलिए dengue fever को बोन ब्रेक फीवर भी कहते हैं और ये बुखार बहुत ही ज़्यादा कंटेजियस है और बहुत ही ज़्यादा डेंजरस भी हो जाता है मरीज़ की ज़िंदगी के लिए, खासकर तब जब मरीज़ को सही समय पर सही डायग्नोसिस ना मिले और सही मैनेजमेंट के साथ सही treatment ना मिले। अब हम बात करेंगे यहाँ पर कैसे डायग्नोस करें कि आपके मरीज़ को dengue fever है। तो जो बेसिक इन्वेस्टिगेशन होती है वो हो गया हो गया सीबीसी विद ईएसआर। यहाँ पर हो सकता है कि आपको टीएलसी काउंट बढ़े हुए मिले और साथ में platelet count आपको धीरे धीरे करके कम मिले। कई बार हमें सीबीसी को इस dengue fever में रिपीट करना पड़ जाता है। अब जो कंफर्मेटरी डायग्नोसिस है that is dengue IgG and IgM test. अब ये जो dengue IgG IgM test हैं ये कंफर्म कर देते हैं कि पेशेंट को dengue fever है या नहीं। ये कराना ज़रूरी है जिससे कि अर्ली कन्फ जो है अर्ली कंफर्मेशन हो जाए मरीज़ की बीमारी का और सही treatment मरीज़ को मिल सके।
इस इन्वेस्टिगेशन के अलावा ज़रूरत पड़ने पर हमें पेशेंट का चेस्ट एक्सरे कराना पड़ सकता है, जिससे पता चले कि कहीं ऐसा तो नहीं कोई लंग ब्लीडिंग शुरू हो गई हो, या फिर अल्ट्रासाउंड कराना पड़ सकता है एज पर the symptoms, जिससे कि पता चले कि कोई इंटरनल हेमरेज तो नहीं है। ये बात हुई इन्वेस्टिगेशंस की। अब हम बात करेंगे मैनेजमेंट की, किन चीज़ों का ध्यान रखना है अगर आपके मरीज़ को dengue का जो बुखार है ये डायग्नोज हो चुका है तो क्या बातों का ध्यान रखना है। नंबर वन, अपने पेशेंट को डिहाइड्रेशन से बचाना है तो आपको समझना पड़ेगा कि पेशेंट को हर घंटे पर एक ग्लास पानी देना ज़रूरी है। आप पेशेंट को लगभग लिक्विड डाइट पर भी रख सकते हैं। दूसरी बड़ी चीज़ यह है, क्योंकि यहाँ पर platelet count तेज़ी से डाउन होता है, इसलिए पेशेंट को हमें वेजिटेबल जूस के ऊपर रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसमें लौकी का जूस बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, जो हमें मरीज़ को एक ग्लास लौकी और चुकंदर का जूस सुबह और शाम मरीज़ को ज़रूर देना चाहिए। तीसरी बड़ी चीज़ यह है कि क्योंकि यहाँ पर नोजिया वॉमिटिंग बहुत ज़्यादा होती है तो हमें मरीज़ को खाने में कोई भी भारी चीज़ नहीं देनी चाहिए। कोशिश करिए अगर आप रोटी या चावल भी दें तो किसी चीज़ में भिगो के दें, जैसे दही में भिगो के दे सकते हैं, सब्जी में भिगो के दे सकते हैं, दाल में भिगो कर दे सकते हैं। मरीज़ को किसी भी तरह का फ्राइड फूड यहाँ पर नहीं देना है, किसी भी तरह का पैकेज फूड आपको यहाँ पर नहीं देना है, क्योंकि मरीज़ के अंदर डिहाइड्रेशन बहुत ज़्यादा होने लग जाता है। तो इफ़ रिक्वायर्ड होता है तो हमें पेशेंट को ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन यानी इलेक्ट्रॉल दिन में कई कई बार मरीज़ को देना पड़ सकता है। जो माना जाता है या जो आइडियल treatment प्लान है उसमें कम से कम दो लीटर इलेक्ट्रॉल मरीज़ को पर डे देना ज़रूरी है ताकि पेशेंट का फीवर डाउन रहे। बुखार को कम करने के लिए आपको ध्यान रखना है कि मरीज़ के पूरे शरीर को, बदन को बार बार जो है ठंडे पानी की तौलिया से या तौलिया निचोड़ निचोड़ कर ठंडे पानी में पूरे बदन को आपको अच्छे से पोंछना होता है, या फिर सर से पानी डालकर भी कई बार पूरे बदन को पोंछना होता है। अगर मरीज़ का बुखार फिर भी डाउन ना आए तो आप यहाँ पर एक तरह से कोल्ड स्पंजिंग भी कर सकते हैं। कोल्ड स्पंजिंग में यहाँ पर हमें मरीज़ को आइस वाटर में कोई भी स्पंज को डुबोकर या तौलिया को डुबोकर उतने ठंडे पानी से पूरे बदन को पोंछना ज़रूरी हो जाता है, ताकि यहाँ से मरीज़ की स्थिति गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। अब अगर मरीज़ का platelet count डाउन होने लग जाए तो दुनिया भर की बातें समझने के बाद आपको जो मैं दो बातें बता रहा हूँ उसका ध्यान रखिए कि बकरी का दूध अगर आपको मिल जाए तो बकरी का दूध पेशेंट को सुबह शाम थोड़ा थोड़ा सा ज़रूर दीजिए, इससे platelet count तेज़ी से बढ़ते हैं। इसके अलावा जो होम्योपैथिक दवाइयाँ मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, वो दवाइयाँ मरीज़ को रेगुलरली दीजिए ताकि आपके मरीज़ की स्थिति गंभीर ना हो। अब हम बात करेंगे यहाँ पर उन दवाइयों की जो कि बहुत ही ज़्यादा असेंशियल हैं, आपको अपने घर में रखनी चाहिए जब आपका, आपको लगे कि आपके मरीज़ को dengue fever हो रहा है। Number one and most important remedies Eupatorium perfoliatum. अब देखिए यूपेटोरियम पर्फ का काम यहाँ पर क्या है कि जब मरीज़ को बोन ब्रेक सिंड्रोम आने लग जाए, यानी कि मरीज़ के एक एक जोड़ एक एक हड्डी में दर्द शुरू हो जाए, बहुत ज़्यादा थकान होने लग जाए बुरी तरह से, और मरीज़ को लगे कि बिल्कुल लेथार्जी होने लग जाए, मरीज़ के पड़े रहने का मन करने लग जाए, पेशेंट का फीवर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, कम बहुत धीरे धीरे हो रहा है, तो और साथ में प्लेटलेट काउंट्स भी डाउन हो रहे हैं, the medicine is Eupatorium perfoliatum.
आपको यूपेटोरियम पर्फ मरीज को ज़रूरत पड़ने पर हर दो घंटे पर भी देनी पड़ सकती है। तो दूसरी medicine है यहाँ पर that is gelsemium. अब जेल्सीमियम कब देंगे? जब यहाँ पर थ्री डी symptoms आपको मिले। थ्री डी symptoms का मतलब हो गया डिजीनेस, ड्राउजीनेस, डलनेस, यानी मरीज को बिल्कुल सुस्त हो चुका है, लेटे रहने का मन कर रहा है, शरीर उसके शरीर सर उसका घूम रहा है, डिजीनेस ही महसूस हो रही है और साथ में उसका शरीर कपकपा रहा है, ट्रेम्बलिंग हो रही है हाथ पैरों में। और जब बुखार आता है तो बुखार के संग में बहुत तेज़ी से ठंड चढ़ती है, तेज़ बुखार आएगा और तेज़ ठंड चढ़ेगी। The medicine is gelsemium. तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट रेमेडी है सिंकोना। सिंकोना यानी चाइना ऑफिसिनालिस। अब चाइना कब देंगे? जब यहाँ पर dengue fever एक तरह से इंटरमिटेंट हो जाए, एक पर्टिकुलर टाइम पर आए, और जब भी जो है इंटरमिटेंट फीवर जब हो रहा है तो उसके साथ में मरीज़ का पेट फूल जा रहा है, मरीज़ का पेट फूलने की वजह से शरीर में तो दर्द हो ही रहा था dengue fever में, पेट में भी दर्द शुरू हो गया है, गैस पास नहीं हो रही है, ऐसा लग रहा है जैसे वायु उसके पेट में पूरी तरह से घूम रही है और मरीज़ बेचैन हो जा रहा है, साथ में यहाँ पर ठंड भी लग रही है और हाई ग्रेड फीवर भी आ रहा है। तो medicine is China officinalis. अब जो फोर्थ medicine है that is Carica papaya. Carica papaya इतनी इंपॉर्टेंट दवा है dengue fever के लिए क्योंकि यहाँ पर platelet count को बढ़ाने के लिए, साथ में फीवर को डाउन रखने के लिए कैरिका पपाया का रोल सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। कैरिका पपाया आप अपने पेशेंट को मदर टिंचर में देंगे और जैसे ही डायग्नोज होता है कि dengue fever शुरू हो गया है, कंफर्म हो गया है dengue fever हो रहा है, फ़ौरन कैरिका पपाया आप शुरू कर दीजिए, आपके मरीज़ को आराम आने लग जाएगा। पांचवी medicine यहाँ पर है that is Tinospora cordifolia यानी गिलोय। अब हमेशा ध्यान रखिए dengue fever के पेशेंट को टीनोस्पोरा प्लस कैरिका पपाया संग में देनी चाहिए, because Tinospora के अंदर एंटी फेब्राइल प्रॉपर्टीज हैं, ये बुखार को कम करने में बहुत सहायता करती है। कई बार पैरासीटामोल से भी अगर फीवर नहीं उतरता है तो टीनोस्पोरा मदर टिंचर देने से ही फीवर धीरे धीरे करके उतरने लग जाता है। तो ये जो पांच दवाइयाँ मैंने आपको बताई हैं, अगर आपके मरीज़ को dengue fever डायग्नोज हुआ है तो अपने घर में ज़रूर रखिए, इससे आपके मरीज़ को बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा। तो I hope कि मैंने जो बातें आपको इस वीडियो में बताई हैं, अगर आपने मेरी बात को ध्यान से समझा है और वीडियो को पूरा देखा है तो आप घर के अंदर ही अपने मरीज़ को स्टेबल रख सकते हैं। और अगर आपको लगे इमरजेंसी है, मरीज़ को परेशानी हो रही है, अगर आप हॉस्पिटलाइज भी करते हैं और फिर भी आपके platelet count पेशेंट के डाउन होते हैं, तो ये दवाइयाँ अगर आप रेगुलरली यूज़ करेंगे तो आपका मरीज़ बिल्कुल स्टेबल रहेगा और लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन से बाहर जल्दी आएगा। तो I hope मेरी द्वारा बताई गई बातों से आप संतुष्ट हैं। मेरी बात समझ में आई है तो मुझे सिर्फ एक थम्स अप ज़रूर दें, वीडियो को जनहित में लोगों तक ज़रूर शेयर करें। मेरी तरफ से नमस्कार, thank you.